नमस्कार, आप देख रहे हैं Talented India और मैं हूँ राहुल तिवारी। असम में आज नैशनल रजिस्टर ऑफ सिटिजन्स की घोषणा कर दी गई। जी हाँ, nrc को लेकर जो लगातार कई दिनों से पशुपेश की स्थिति थी वह अब साफ हो चली है और अब जिस हिसाब से nrc में नामों का उल्लेख किया गया है, नामों को शामिल किया गया है, 3.1 करोड़ लोग हैं जो इस रजिस्टर में अपना नाम दर्ज करा चुके हैं, जबकि अभी भी असम में उन्नीस लाख छः हज़ार लोग ऐसे हैं जिनका नाम इस रजिस्टर में नहीं है। देश का एकमात्र राज्य जहां nrc की व्यवस्था है, वहां अब 19.06 लाख यानी कि उन्नीस लाख छः हज़ार लाख लोग, अ, जो हैं वो इस राज्य के सदस्य नहीं रहेंगे। और अब इतने लोग आखिरकार जाएंगे कहाँ? इतने लोगों के साथ आगे क्या होगा? क्या इन लोगों को वाकई चिंता करनी चाहिए? क्या सरकार इन्हें गिरफ्तार कर लेगी या फिर इन्हें दूसरे देश में धकेल दिया जाएगा? इस तरह के सवाल लगातार उठ रहे हैं। तो nrc के बाद आखिरकार क्या विकल्प बचता है इन लोगों के पास जिससे ये अपनी बात रख सकें और इस राज्य के नागरिक होने का दावा कर सकें? आइए बताते हैं आपको। तो अब जिन लोगों के नाम nrc के रजिस्टर में नहीं हैं वे फॉरेन ट्रिब्यूनल से लेकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक में अपील कर सकेंगे। उनके पास ये विकल्प खुला हुआ है। साथ ही साथ जब तक उनका जो एक समझौता होता है, जब तक उनकी न्यायिक रूप से सुनवाई होती है, तब तक उन्हें गिरफ्तार भी नहीं किया जा सकेगा। nrc की सूची जारी होने के बाद असम के मंत्री हेमंत बिस्व शर्मा का एक बयान सामने आया है और उन्होंने कहा कि सरकार विदेशियों की पहचान और उन्हें बाहर निकालने के लिए अलग से एक और मैकेनिज्म पर काम कर रही है। उन्होंने कहा, यह किसी भी तरह से चर्चा का विषय नहीं है कि nrc में किसी की जगह मिली और किसे नहीं। इसका आखिरी फैसला ट्राइब्यूनल ही करेंगे कि कौन असमिया, कौन भारतीय और कौन भारतीय नहीं है। अब जिन लोगों के नाम nrc में नहीं आए हैं वे आखिरकार किस प्रक्रिया का पालन करेंगे, तो प्रक्रिया थोड़ी सी हम बता देते हैं। इसके लिए सरकार जो ट्राइब्यूनल्स हैं उनका गठन करेगी और असम में लगभग 400 ट्राइब्यूनल्स इस तरह के स्थापित किए जाएंगे जहां जाकर लोग अपने दावे आपत्ति जमा करा सकते हैं। जी हां, ट्राइब्यूनल्स पहला विकल्प होगा लोगों के पास जहां जाकर वे अपना नागरिक होने का दावा कर सकेंगे। ट्राइब्यूनल्स के बाद भी उनके पास दूसरे विकल्प खुले होंगे, लेकिन फिलहाल और सरकार ने इसकी समय सीमा जो है वो भी बढ़ा दी है। पहले इसकी समय सीमा 60 दिन की होती थी, लेकिन अब उसे बढ़ाकर 120 दिन कर दिया गया है, यानी कि 31 दिसंबर 2019 उसकी अंतिम तिथि होगी। तब तक जो भी नागरिक असमिया होने का दावा करते हैं वे इन ट्राइब्यूनल्स में जाकर अपील कर सकेंगे। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने स्पष्ट किया है कि nrc list में जगह न पाने का यह अर्थ नहीं होगा कि लोगों को विदेशी घोषित कर दिया जाएगा। ऐसे लोगों को फॉरेन ट्रिब्यूनल के समक्ष अपना केस प्रस्तुत करना होगा। इसके अलावा राज्य सरकार ने भी स्पष्ट किया है कि लिस्ट से बाहर रहने वाले लोगों को किसी भी परिस्थिति में हिरासत में नहीं लिया जाएगा।
ट्राइब्यूनल्स का फैसला आने तक उन्हें छूट दी जाएगी। यदि कोई व्यक्ति ट्राइब्यूनल्स में भी जाकर केस हार जाता है तो वह हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक में अपनी अपील कर सकता है। जब तक ये इस मामले की पूरी सुनवाई चलेगी, चाहे हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, तब तक उस व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ यदि कोई व्यक्ति गरीब है, यानी कि अपना केस लड़ने में सक्षम नहीं है, तो राज्य सरकार उसके केस लड़ने का खर्च उठाएगी, उसे जो भी विधिक सहायता होगी वह सहायता भी उपलब्ध करवाई जाएगी। क्या केंद्र सरकार अब nrc के बाद जो लोग असमिया घोषित नहीं हुए हैं उन्हें बचाने की भी कोशिश कर सकती है? इस बारे में असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल का एक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ऐसे कई परिवार हैं जो पीढ़ियों से असमिया हैं, लेकिन उनका नाम इस लिस्ट में नहीं है। ऐसे लोगों को फिर से असम का नागरिक घोषित करने के लिए केंद्र सरकार विधेयक भी ला सकती है। साथ ही साथ अब आगे क्या होगा इस बारे में विशेषज्ञ बताते हैं कि जिन लोगों को सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से और साथ ही फॉरेन ट्रिब्यूनल से भी हार का सामना करना पड़ता है, उन्हें बाद में विदेशी नागरिक घोषित कर दिया जाएगा और ऐसे लोगों को डिटेंशन सेंटर में रखा जाएगा। ये वो लोग होंगे जो हर जगह अपने आप को असम का नागरिक साबित करने में नाकाम साबित हुए हैं। इन्हें डिटेंशन सेंटर में रखा जाएगा और उसके बाद इन लोगों को देश से कैसे बाहर किया जाएगा, इसकी फिलहाल सरकार ने कोई स्पष्ट जानकारी नहीं दी है, लेकिन उन्हें देश से बाहर करने की प्रक्रिया की जाएगी। साथ ही साथ कुछ लोगों का ये भी मानना है कि सरकार अब स्पष्ट करे कि जितने लोग बाहर आ रहे हैं, मान लीजिए 19.6 लाख लोग तो आज निकले हैं, इनमें से 10 लाख लोग भी बाहर जाते हैं, तो उनके लिए सरकार क्या प्रक्रिया अपनाएगी, क्योंकि बांग्लादेश या किसी दूसरे देश के साथ अभी तक सरकार का ऐसा कोई करार नहीं हुआ है। और साथ ही साथ इन लोगों को देश से बाहर कैसे करेगी, किस तरह से इन्हें बाहर किया जाएगा, इस बारे में सरकार की तरफ से भी कोई बयान नहीं आया है। तो nrc की घोषणा सरकार ने की है, करीब उन्नीस लाख छः हज़ार लोग हैं जो इस सूची में नहीं हैं और उसके बाद अब ये सवाल उठने लगा है कि इन लोगों के पास आखिरकार विकल्प क्या बचता है। कुछ विकल्प थे जो आप तक पहुंचाने की, आपको बताने की हमने कोशिश की। आप देखते रहिए Talented India.
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।